Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आपको पता है RBI Grade B का नोटिफिकेशन आ चुका है और नियर अबाउट एक वीक हो गया है उसको। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स पूछ रहे हैं कि सर कैसे तैयारी करें, अब अगर मैं आज से चालू करूँगा तो मेरा पढ़ाई होगा क्या नहीं होगा। अगर आप देखेंगे ना पिछला ट्रेंड, तो RBI का जो नोटिफिकेशन आता है वो नियर अबाउट 40-45 डेज जब बचे हैं आपके एग्ज़ाम को तब आता है। तो इस बार उन्होंने काफ़ी दिन दिए थे हमें और मैंने आपको काफ़ी पहले से ही डेट बता दी थी, लेकिन क्या है स्टूडेंट को आदत है थोड़ा सा पोस्टपोन करने की। तो चलो अभी हम देखते हैं कि पीछे जो हो गया वो जाने दो। तो अभी हम रियलिस्टिकली देखते हैं कि अगर हम आज से पढ़ाई चालू करते हैं तो ये पॉसिबल है क्या। ठीक है, तो मैं आपके साथ एक प्लान शेयर करूंगा। मैं इसको one of the best plans कहता हूँ। तो पहले मुझे कमेंट में बताइए यहाँ पे एस होना चाहिए था या नहीं होना चाहिए था, मतलब one of the best plan होना चाहिए या one of the best plans होना चाहिए। क्योंकि अ, अगर आप देखेंगे तो देखो प्लान्स बहुत सारे हैं, मैंने मेरे हिसाब से बनाया हुआ है, तो किसी और का बेस्ट हो सकता है या किसी और का भी हो सकता है, लेकिन मैं एक बता रहा हूँ कि ये एक प्लान में से एक अच्छा प्लान मुझे लग रहा है, तो मैं आपके सामने रखूँगा। अभी ये आप पे है, आप डिसाइड करने के लिए मैं कहता हूँ कि आप, अ, उतनी कैपेसिटी आपके डिसीजन मेकिंग की होनी चाहिए कि ये प्लान अच्छा है या नहीं है। जज करने की कैपेसिटी आप में होनी चाहिए। आप दूसरे किसी को मत पूछिए कि ये अच्छा है नहीं है, खुद डिसाइड आप कर सकते हैं और आपको करना चाहिए। तो अभी ये भी सवाल है लोगों का कि सर अभी से फेज़ वन करूं या फेज़ वन फेज़ टू दोनों करूं। तो ये भी सवाल है बहुत सारे स्टूडेंट का, हज़ारों स्टूडेंट्स का है। तो मैं आपको इसका रियलिस्टिकली जवाब दे दूंगा। मेरा जवाब किसी को अच्छा लग सकता है, किसी का नहीं लग सकता है। ये डिसीजन आपको खुद को लेना है, थर्ड पर्सन को किसी को मत पूछिए। मेरे और आपके बीच में कोई नहीं होना चाहिए कि सर का जो प्लान है अच्छा है या नहीं है। मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा और आप उसको डिसाइड कीजिए। तो चलो अभी हम देखते हैं कि बेसिक स्ट्रक्चर क्या है हमारे RBI Grade B पूरे एग्जाम का। प्रीलिम्स एग्जाम में आपको पता है जनरल अवेयरनेस 80 क्वेश्चन है, रीजनिंग 60 है, क्वांट 30 है, इंग्लिश 30 है, तो 200 मार्क का आपका पेपर है। कट ऑफ मत देखिए क्योंकि कट ऑफ में बहुत, बहुत ज़्यादा वेरिएशन होता है। अगर 2021 का देखेंगे तो 67 कट ऑफ है, 2019 का देखेंगे तो 121 कट ऑफ है। तो बहुत वेरिएशन है, तो हमें जितने मा-, मैक्सिमम मा-, मार्क्स हम ला सकते हैं वो लाने का ट्राई करना है। ये हो गया जनरल अवेयरनेस। और ये जनरल अवेयरनेस में एक्चुअली इसका कोई सिलेबस नहीं है, लेकिन अगर आप RBI का एग्जाम का नेचर देखेंगे तो इसमें इकोनॉमिक अवे-, अ, इकोनॉमिक अफेयर्स आते हैं, या आप इको-, इकोनॉमिक अवेयरनेस कहिए, बैंकिंग कहिए, फाइनेंशियल अवेयरनेस कहिए, और बाकी भी जनरल जो है स्टैटिक जीके भी इसमें आता है। अभी ये देखते हैं इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज।
और बहुत लोगों को मिसकंसेप्शन है कि RBI के एग्जाम में इकोनॉमिक्स पूछा जाता है। RBI के एग्जाम में इकोनॉमिक्स बिल्कुल नहीं पूछा जाता है। ये है इकोनॉमिक एंड सोशल इश्यूज, मतलब यही है, थोड़ा सा एडवांस फॉर्मेट में है। और यहाँ पे क्या एडिशनल चीज़ है, यहाँ पर सिलेबस दिया हुआ है। उसके बाद फाइनेंस है, मैनेजमेंट एथिक्स, ये स्टैटिक पोर्शन है, इसका फेज़ वन में कोई यूज़ नहीं है। तो अगर आप देखेंगे ई एस आई यानी कि economic and financial, economic and social issues and finance जो है, it is a kind of a advance general awareness. तो मैं इसको और इसको अलग नहीं समझता हूँ। यानी कि अगर आप इकोनॉमिक सर्वे पढ़ रहे हैं तो आप किसके लिए पढ़ रहे हैं? आप जीए के लिए पढ़ रहे हैं, आप ईएसआई के लिए पढ़ रहे हैं, आप फाइनेंस के लिए पढ़ रहे हैं। अगर आपका जनरल अवेयरनेस अच्छा होगा तो इंग्लिश का जो एसे होगा वहाँ पर आप अच्छा कंटेंट लिख सकते हैं। अगर आपका जनरल अवेयरनेस अच्छा है तो इंटरव्यू में जो करंट अफेयर्स रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, RBI रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इंडियन इकोनॉमी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आपका आंसर अच्छा रहेगा जब आप ये सारा इंटीग्रेटेड वे में पढ़ाई करेंगे। तो अभी आपको पता चल गया कि आपको ESI, finance, phase one, phase two ऐसा बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं करना है। बस अभी के लिए मैनेजमेंट एंड एथिक्स साइड में रखिए, बाकी अभी हम कॉम्प्रिहेंसिवली देखेंगे। हम जीए का पढ़ाई, ईएसआई का पढ़ाई, फाइनेंस का पढ़ाई हम अलग नहीं सोचेंगे, हम इसको इंटीग्रेटेड वे में जाएंगे। तो अभी मैंने कुछ दिन पहले 75 डेज का एक प्लान बनाया था, तो अभी आपको उसी प्लान को कैसे फॉलो करना है मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। अभी ये प्लान एक्सप्लेन करने से पहले मैं आपको एक एनोलॉजी बताता हूँ। जैसे मान लीजिए एक 300 पेजेस का बुक है, तो आपको पढ़ना है। आपने सोचा है कि मैं हर दिन 10 पेजेस पढ़ूंगा, तो ऐसे करते करते 30 दिन में आपको आपके 300 पेजेस जो है वो आपके हो जाएंगे। लेकिन क्या है, मान लो किसी ने ये प्लान थोड़ा लेट चालू किया, मान लो इलेवेंथ डे पे उसने चालू किया है, ठीक है, इलेवेंथ डे पे चालू किया, तो क्या हो जाएगा, उसके पहले जो 100 पेजेस है पहले उसको वो कवर करने पड़ेंगे। आप उसको कहो, कहो कि बैकलॉग कवर करना है, ठीक है। तो ये सेम एनोलॉजी मैं आपको हमारा जो प्लान है उसके बारे में समझाऊंगा। जो लोगों ने स्टार्टिंग से ज्वाइन किया है मेरा प्लान, यानी कि फोर्टीन्थ मार्च से, वो तो चल रहे हैं, लेकिन जो अभी ज्वाइन करेंगे उनको क्या करना है मैं अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो ये देखिए, ये है हमारा प्लान। तो हमारे प्लान में दो चीज़ें हैं। एक तो है एक लेक्चर होता है हमारा लाइव, जो होता है रात को 8:15 से लेके 9:30 बजे तक, ये डेली चलेगा। और इसके बाद ये क्या है, ये वीडियो फेज़ टू वाले वीडियो है, लेकिन मैंने आपको बताया है national income, per capita income, उसके बाद फाइनेंशियल सिस्टम है, उसके बाद पावर्टी एलिवेशन, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन, ये सारे टॉपिक्स आपको फेज़ वन में इक्वली इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए ये भी आपको देखना है। ऐसा मत समझिए कि मुझे फेज़ टू का पढ़ाई नहीं करना है, मैं सिर्फ फेज़ वन करूंगा, तो ये आपको स्किप नहीं करने हैं।
तो अभी ये सारे वीडियो हो चुके हैं, तो जो लाइव वीडियो थे हो चुके हैं वो भी आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में मिलेंगे। यानी कि मान लीजिए अभी आप एक अप्रैल से देखना चालू करेंगे, मान लीजिए आप एक अप्रैल को अगर ये प्लान ज्वाइन कर रहे हैं, इसका मतलब है पहले आपको ये बैकलॉग पूरा करना पड़ेगा। तो आप इसमें क्या कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए आपने इस डेट को ये पूरा कंप्लीट किया, साइमल्टेनियसली आप उसी दिन ये कंप्लीट कीजिए, उसके बाद नेक्स्ट डे पे आप ये कंप्लीट करेंगे, उसके बाद आप ये कंप्लीट करेंगे। या फिर दूसरी स्ट्रेटेजी ऐसे हो सकती है कि आप क्या करो, पहले ये सारा जितना बैकलॉग हो चुका है वो पहले फिनिश करो एंड then ये फिर मंडे से जैसे फोर्थ अप्रैल से फिर आगे रेगुलरली देखना चालू करो। तो आपको जो सूटेबल लगता है आपके कंडीशन के हिसाब से वो आपको करना पड़ेगा, क्योंकि मैंने आपको बोला है तीन सौ पेजेस का बुक है, वो आपको पढ़ना ही पढ़ना है। यानी कि ये सेवेंटी फाइव डेज में हम कुछ स्कीप नहीं कर सकते। अगर आप देखेंगे तो इतने अच्छे तरीके से देखो, मैंने खुद स्ट्रेटेजी लेक्चर बनाया है G A E S I F M का, क्यू आर ई का स्ट्रेटेजी लेक्चर बनाया, RBI वेबसाइट का लेक्चर बनाया है, उसके बाद मेरा एक RBI का बुलेटिन का भी लेक्चर हुआ है, मैंने RBI बुलेटिन कैसे पढ़ना है, अभी RBI सर्कुलर का भी लेक्चर होगा। तो अगर आप इसमें देखेंगे तो हमने एग्रीकल्चर की स्कीम है, उसके बाद हमने पीआईबी का भी लेक्चर्स कवर किया है, कुछ लेक्चर स्कीम के लाइव फॉर्मेट में कवर किए हैं, कुछ लेक्चर्स है रिकॉर्डेड फॉर्मेट में कवर किए। तो ये अगर प्लान आप अच्छी तरीके से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि फेज़ वन के लिए एंड फेज़ टू का ई एस I finance करने से क्या होगा, फेज़ वन बहुत ही आपका स्ट्रांग बनेगा। देखो लास्ट ईयर अगर किसी ने एग्ज़ाम दिया होगा तो देखिए लास्ट ईयर के जो जीए के क्वेश्चन थे, पेपर हो जाने के बाद स्टूडेंट ने मुझे फीडबैक दिया कि सर ये क्वेश्चन हमें ईएसआई और फाइनेंस जैसे लग रहे थे, इतने डिफिकल्ट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन थे। तो जिन्होंने लास्ट ईयर ईएसआई फाइनेंस का सिलेबस प्रीलिम के पहले ख़त्म किया था उनको बहुत ही फ़ायदा हुआ था। अगर आप लगता है तो किसी से भी पूछ के देखिए, और जिन्होंने लास्ट ईयर का एग्जाम देगा दिया होगा उनको तो ये पता ही चल गया होगा। अभी यहाँ पर देखिए लाइव फॉर्मेट में गवर्नमेंट स्कीम का लेक्चर है। यहाँ पे कैलाश सर जो है वो ए एफ रह चुके हैं यूनियन बैंक में, उन्होंने रूरल डेवलपमेंट की स्कीम का लेक्चर यहाँ पर रखा है। ये फिर से गवर्नमेंट स्कीम का लेक्चर आया। तो हमने योजना है, उसके बाद कुरुक्षेत्र है, ये फिर से गवर्नमेंट स्कीम है। तो इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो हमने एक भी एरिया ऐसा नहीं है कि जो यहाँ पर छोड़ा हुआ है। आप पूरा प्लान अच्छी तरीके से देख लीजिए। इंटरनेशनल करंट अफेयर्स लिए हमने, बजट का लेक्चर मैं वो खुद लेने वाला हूँ, कुरुक्षेत्र के लास्ट सिक्स इश्यूज है, उसके बाद हम स्टैटिक जी के कहते हैं, जैसे डेज है, करेंसी है, डैम्स है, पद्मा अवार्ड है, ये सारा देखेंगे, स्पोर्ट्स है, डिफेंस है। तो आप अगर ये करेंगे ना तो ये छोड़ के आपको बाकी कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। इससे ईएसआई के लेक्चर अगर आप करेंगे ना तो आप यहाँ पे देखें, देखो अभी पीआईबी पीआईबी भी हमने कवर किया हुआ है पिछले सात आठ महीने का। और जिनका सिर्फ फेज़ वन का फोकस है मैं उनको कहूँगा कि पिछले सिक्स टू एट मंथ्स का करंट अफेयर्स कीजिए। और अगर आपको पूरा का पूरा जीए एटी नाइन्टी परसेंट कवर करना है तो टेन टू ट्वेल्व मंथ्स का कवर करेंगे। आपको लोग कहेंगे कि नहीं चार ही मंथ का कर लो, लेकिन वो एक नैरो अप्रोच होगा। लेकिन आपको बहुत ही आ, हम कहते कि कॉन्फिडेंटली अगर उतरना है तो आपको एक साल का अगर आप करंट अफेयर्स करेंगे तो इससे क्या होगा, जैसे ही प्रीलिम्स हो जाएगा आपको बस इथिक्स एंड मैनेजमेंट ही आपका रहेगा। उसके बाद सिमिलर टाइप का प्लान मैं बीस या पच्चीस दिन का बनाऊंगा जिसमें हम पूरा राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे एंड फेज टू के एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, यानी कि आपका कॉन्फिडेंस और बढ़ जाएगा। यहाँ पर देखिए इकोनॉमिक सर्वे का लेक्चर है, उसके बाद बाकी जनरल अवेयरनेस है, बाकी रीजनिंग के लेक्चर है। काफ़ी अच्छे तरीके से हमने यहाँ पर कवर किया है। मिनिस्ट्री वाइज कॉमर्स मिनिस्ट्री की गवर्नमेंट स्कीम्स है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की है, तो ये हमने काफ़ी अच्छी तरीके से किया है। अगर आप देखेंगे एंड में, जैसे मान लीजिए अट्ठाईस तारीख को आपका एग्जाम है तो लास्ट के तीन दिन मैं लाइव एवरीडे आपके साथ आऊँगा। यहाँ पर जनरल स्ट्रेटेजी का लेक्चर होगा, आपके कुछ भी डाउट होने तो वो देखेंगे, यहाँ पर डूज डोंट्स क्या होगा वो सारा हम यहाँ पर देखेंगे। तो एक्चुअली RBI में मेन प्रॉब्लम क्या है मैं आपको बताता हूँ। मेन प्रॉब्लम ये है, स्टूडेंट्स पढ़ाई करने के लिए रेडी है। मुझे पता है लोग दस बारह घंटे पढ़ने के लिए तैयार है, और कुछ जो लोग बैंक में जॉब कर रहे हैं या कहीं पे भी जॉब कर रहे हैं उनके पास कम टाइम है, लेकिन जितना टाइम है वो पूरा टाइम अच्छी तरीके से यूटिलाइज करने को तैयार है। लेकिन करेंगे क्या, ये समझने के लिए ही लोग इतना सारा यहाँ पे ढूंढो वहाँ पे ढूंढो, ऐसा करते करते टाइम वेस्ट होता है। तो ये मैंने आपके लिए प्लान दिया है। एवरी ईयर मैं इस तरीके का प्लान देता हूँ और काफ़ी सक्सेसफुल ये रहता है। आप खुद देखिए, अगर आपको RBI का एग्ज़ाम क्लियर करना है, आपको मैनेजर बनना है, तो मुझे लगता है इतनी कैपेसिटी तो आप में होगी, ये प्लान अच्छा है या नहीं है ये जज करने की। तो ये मैं आप पे छोड़ता हूँ कि आप इसको अच्छी तरीके से जज करिए। अभी देखो ये हो गया एक पूरा प्लान। साइमल्टेनियसली क्या चलेगा, साइमल्टेनियसली हमारे पंद्रह मॉक टेस्ट चलेंगे। फिफ्टीन मॉक टेस्ट हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं। उसमें क्या मिलेगा आपको पता है, एक जीए के पेपर में, एक फेज़ वन के पेपर में क्या आता है, अस्सी मार्क का अस्सी क्वेश्चन आते हैं जीए के, यानी कि आपको टोटल बारह सौ जीए के क्वेश्चन मिलेंगे। रीजनिंग के नौ सौ क्वेश्चन होंगे, क्वांट के साढ़े चार सौ, इंग्लिश के साढ़े चार सौ, यानी कि तीन हज़ार एम सी क्यूज़ आप सॉल्व करने वाले हैं। उसके साथ साथ आपको मॉक टेस्ट का भी प्रैक्टिस करना है। हमने पंद्रह मॉक टेस्ट देने का आपको डिसीजन लिया है। वो हो गया 75 डेज का प्लान। अभी मान लीजिए आपके पास 50 भी दिन है ना, तो उसको वो बिठा देंगे हम। आपको क्या करना है, मैंने वो बुक का लॉजिक आपको एक्सप्लेन किया। अगर किसी ने 15 दिन के बाद चालू किया है तो पहला फिनिश कर दो। और आप जो लोग जॉब कर रहे हैं, मैं उनको ये एडवाइस करूंगा कि लास्ट यानी कि मई, मई के मंथ में आप कुछ ना कुछ छुट्टी लेने का ट्राई कीजिए, क्योंकि क्या है, जब हमारा एग्जाम पास में आता है तो हमारी इफिशियंसी बहुत बढ़ जाती है, हम 10, 12, 13, 15 घंटे भी पढ़ाई कर सकते हैं। तो उस, उस टाइम पे तो आप, अगर कोई मेरे पास आएगा कि सर 15 दिन में मैं कर सकता हूँ क्या, मैंने बो, कर, बो, मैं बोलूँगा उसको कि कर सकता है यार, आप दिन में 12 घंटे पढ़ाई कीजिए, 15 दिन में हो जाएगा ये। तो ये आप पे डिपेंड है कि आप कितना इसको सीरियसली लेते हैं। और तीसरी जो बात है, जैसे पहले हो गया एक तो हमारा प्लान, उसके हिसाब से हमें चलना है, दूसरा हो गया 15 मॉक टेस्ट, और तीसरा हो गया प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में इसको सबसे ज़्यादा वेटेज दूंगा। जीए के, जीए के क्वेश्चन सॉल्व नहीं करने क्योंकि वो पुराने क्वेश्चन है। रीजनिंग 6 पेपर में कितने क्वेश्चन मिलेंगे 360, क्वांट के कितने मिलेंगे 180, इंग्लिश के कितने मिलेंगे 180, यानी कि 720। यानी कि अगर आप मॉक टेस्ट और ये देखेंगे तो 3720 क्वेश्चन। मुझे बताओ अगर किसी ने इतने क्वेश्चन सॉल्व किए तो उसका फेज 1 कैसे रह सकता है। लेकिन वो अभी आप पे डिपेंड है कि आप इसको कितने सिंसियरली करते हैं। और इस बार RBI ने बहुत पहले नोटिफिकेशन निकाला है, और मैंने तो जब आपको इन्फॉर्मेशन दिया था एग्जैक्टली कितने पोस्ट थे, कब फेज़ 1 होने वाला है, कब फेज़ 2 होने वाला है, वो तो 90 दिन पहले दिया था। और लेकिन क्या है, अभी जाने तो जितने दिन चले गए उतने चले गए, लेकिन आज से भी अगर आप करेंगे तो भी ये बहुत ही, मैं कहता हूँ कि कॉन्फिडेंटली कहता हूँ कि ये पॉसिबल है आपको क्लियर करना, ठीक है। और मैं आपको एक काउंटर क्वेश्चन पूछता हूँ, अगर मान लीजिए कोई गारंटी है क्या कोई 3 साल से पढ़ाई कर रहा है, तो मैं, मैं जानता हूँ क्योंकि मैं 10 साल से इस फील्ड में हूँ, बहुत सारे लोग हैं ऐसे कि 3 साल से पढ़ाई कर रहे हैं, 4 साल से कर रहे हैं, 2 साल से कर रहे हैं, प्रीलिम नहीं निकल रही। क्यों नहीं निकल रही? क्योंकि अच्छा डायरेक्शन नहीं है। और मैंने ऐसे भी लोग देखे कि 10 दिन में, 12 दिन में, 15 दिन में और विदाउट पढ़ाई करके भी निकला है, क्योंकि क्या है, यूपीएससी की पढ़ाई कर रहे हैं, कैट की पढ़ाई कर रहे हैं, एसएससी की पढ़ाई कर रहे हैं, फॉर्म भर दिया, क्वांट इंग्लिश रीजनिंग अच्छा है, जीए थोड़ा बहुत पढ़ लिया, हो गया। ऐसे भी लोग हैं। तो आप वो स्टैंडर्ड <coughs> इस पे मत जाइए कि इतने दिन में होता है कि नहीं होता है, आपको खुद को डिसाइड करना है कितने भी दिन हो मैं पास करके दिखाता हूँ, ये अभी आप पे है। और मैं कहता हूँ कि 55 टू 60 डेज जो है अभी अवेलेबल आगे आपके साम-, सामने, वो बहुत ही सफिशिएंट डेज है अगर आप इस तरीके का प्लान फॉलो करते हैं। और मैं आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि आप यही प्लान फॉलो करो, लेकिन कोई ना कोई अगर प्लान आपके सामने ल-, आता है, अगर आपको वो अच्छा लगता है तो आप उसको फॉलो करो। और इसके बाद आप ये जो सर्च है इधर उधर पूछने का, वो आप बंद करो, अदरवाइज आपके ऐसे ही दिन यहाँ पे निकल जाएंगे। तो अभी अगर किसी को ये प्लान ज्वाइन करना है तो आप यहाँ पे मैंने लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया है, तो आपको 50% डिस्काउंट अगर आप आज एनरोल करते तो आपको मिलेगा। और किसी को अगर इसके बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए आपके फ्रेंड्स को, तो आप ये वीडियो उनको फॉरवर्ड कर सकते हैं।
Thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.